गाइस, ग्लोबल MARKET के ऊपर आप नज़र रखते हो, अच्छी बात है, और नज़र आप रखते हो सबसे ज़्यादा डाउ जोन पे और एस एंड पी पे या नैस्डैक पे। इन MARKET से ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है crude oil, gold, silver, Brent crude. आप एक चीज़ नोट करो, मैं आपसे ये डिस्कस ना बहुत देर से कर रहा हूँ। वॉर की सिचुएशन बनी, बट जितने स्मार्ट मनी है या एफ आई एस हैं इंडेक्स में और स्टॉक्स में, ये अपना इंटरेस्ट लूज कर रहे हैं, तभी तो अगर ये इंटरेस्ट लूज करें तभी तो ये प्लान कर रहे हैं ना। क्रूड ऑयल अपसाइड के लिए गया, गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। क्रूड ऑयल में अगर सबको पता है कि क्राइसिस आएंगे तो इसका प्राइस ऊपर जाएगा, प्राइस ऊपर जाएगा तो इसमें बूम आ सकता है। MARKET SELL ON RISE पे है, राइज कहां तक आ सकता है डिस्कस करेंगे। एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना वीडियो को, और प्रीवियस वीडियो जरूर देखो, मास्टर गाइड सीरीज देखो, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। हेलो दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है 1:55। Midcap की आज Expiry है, सब लोग इसमें ट्रेड करते हैं, बिल्कुल करना भी चाहिए, पर जीरो हीरो नहीं। जैसे आप सबका इस टाइम पे व्यू बिल्कुल सही होगा, आपको पता होगा कि MARKET यहां से, अगर आप फॉलो करते हो शुरू से, कि MARKET को अपसाइड के लिए नहीं जाना है, अगर जाएगा भी इस एरिया के आसपास से रिजेक्शन ले लेगा। आप लोग क्या करते हो, जीरो हीरो ढूंढते हो, दस रुपए का प्रीमियम सौ रुपए हो जाए, हो भी जाएगा किसी दिन, कोई बड़ी बात नहीं है। बट जब 10,800 की पुट में पैसा बन सकता है तो आप करंट वीक की Expiry में ट्रेड क्यों करते हो? मैं आपसे वैसे ही जानना चाह रहा हूं। इस एरिया के आसपास जब MARKET चल रही थी, सुबह से साइडवेज है, सबको दिख रहा है, यहां पे पैटर्न बना, 10,800 की पुट बाई हुई हंड्रेड रुपीज में। अब इसका स्टॉप लॉस हमारा रहेगा 93 रुपीज। अगर 93 रुपीज जाएगा हम इसमें से एग्जिट हो जाएंगे, और अगर फेवर में चला तो हमारे लिए 130, 140, 150 जितना आज के दिन में दे देगी MARKET उतना लेके निकल जाएंगे। बट गलती क्या करते हो आप लोग, लालच के चक्कर में करंट वीक Expiry में ट्रेड करते हो। होता क्या है, व्यू आपका बिल्कुल सही होगा 90% टाइम आपको आता है इतनी चीजें, आप गलत डायरेक्शन में जाते हो। या फिर कुछ लोग होंगे जो नए नए देखेंगे उनको लगेगा कि यहां से कॉल बाई कर लेते हैं, साइडवेज है, गिरना होता तो गिर जाती, यहां से कॉल बाई कर लेते हैं, अप साइड के लिए पैसा बन जाए। कुछ नहीं बनने वाला, कुछ नहीं बनने वाला। अप साइड के लिए अगर आएगा भी तो एक स्पाइक आएगा, जस्ट डाउन साइड के लिए जो व्यू बना के बैठे हैं उनको ट्रैप करने के लिए, इससे ज्यादा नहीं। बट करंट Expiry में ट्रेड करोगे क्या होगा, आपका प्रीमियम हो सकता है एक घंटा और होल्ड करोगे आपका जीरो हो जाएगा। कल के लिए आपका माइंडसेट ही खराब कर देगी MARKET। बट नेक्स्ट वीक की Expiry में ट्रेड करने से क्या होगा, आपका प्रीमियम मेल्ट नहीं होगा बिना, विदाउट एनी रीजन। अगर यहां तक MARKET जाएगी भी तो आपका नेक्स्ट वीक की Expiry में 2 या 3 रुपए डाउन हो सकता है मैक्सिमम। अभी तो मेरे ख्याल में एक सौ दो तीन रुपए चल रहा होगा।
इसका 10,800 की पुट का आप नोट कर लेना, 158 के आस टाइम जब था, रेंडमली नहीं कि कैसे भी आपने बाई कर लिया, कुछ भी मिला वही बाई कर लिया, फिर नहीं होगा कुछ नहीं। वेट करना है, सात रुपए का तो रिस्क देना पड़ेगा ना MARKET को, बिना रिस्क के तो होगा नहीं कुछ नहीं। पर सात रुपए का करंट वीक की Expiry मेरे को जीरो नहीं करना। गाइज मैं आपको इसलिए मना करता हूं कि करंट वीक की Expiry में ट्रेड मत किया करो। इसका लॉजिक भी और आज का एग्जाम्पल भी आपको अच्छे समझा दिया। जैसे 10,800 की नेक्स्ट वीक Expiry की पुट बाई करी थी हंड्रेड रुपीज पे, अब ये अपसाइड में 115-16 रुपए चली गई, 112-13 के आसपास हम एग्जिट कर गए थे, कुछ ना कुछ तो दे के गई। एनीवेज आपको कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये 150 चली जाए कल या 160 चली जाए या डाउन साइड में हो सकता है 80 आ जाए, कोई बड़ी बात नहीं है, हम ट्रेड को होल्ड नहीं करेंगे। बट अगर वही करंट वीक की Expiry में करते तो हमारा जीरो हो गया था प्रीमियम। इसीलिए कोशिश करो करंट वीक की Expiry में 11 बजे के बाद ट्रेड ना करो आप। मेरे को बहुत खुशी हुई, यूट्यूब पे फॉलो करते हैं मिस्टर धीरज शर्मा, मेरे को अच्छा लगता है यार, सिखाने में मजा भी तभी आता है। वेदांता में डाउन साइड से इसने राइज शुरू करा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं वेदांता के चार्ट को नहीं देख रहा था वेरी फ्रेंकली। जब ये अप साइड में 382 पे आया, उन्होंने मेरे साथ शेयर किया कि सर वेदांता में आरएसआई 92 प्लस चला गया है डेली बेसिस और मंथली 60 से नीचे है, इसमें सेल आ सकता है। मैं क्या आप पूछ रहे हो मेरे से या बता रहे हो? बोलता पाजी मैं बता रहा हूं, आपने सिखा रखा है और मैं ट्रेड करता हूं उसके बेसिस पे। आप देख लो कि यहां से ये फॉल कितना हुआ 382 से लेके 368 तक। आप मास्टर गाइड सीरीज को फॉलो कर रहे हो, मेरे को ये देख के कॉन्फिडेंस मिल रहा है कि लोग फॉलो कर रहे हैं लर्निंग को जो फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे शेयर कर रखी है। अगर कोई अच्छा काम करे तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। धीरज भाई कमेंट कर देना आज के वीडियो में, मैंने आपके स्पेशली इसलिए कि आपके मेरे को अच्छा लगा कि आपने इस तरीके से फॉलो करते हो, आप स्टडी को, रूल्स को फॉलो करते हो। आरएसआई के ऊपर बहुत डिटेल में मास्टर गाइड सीरीज में शेयर कर रखा है, 63 एमए के ऊपर शेयर कर रखा है, मास्टर गाइड सीरीज को देखो। अगर वो पूछते मेरे से कि सर बाई करूं सेल करूं तो उनको पता है मैं क्या करता, दे नो वेरी वेल, सीधा ब्लॉक करता फॉर होल लाइफ। कल के लिए देख लेते हैं Nifty, bank Nifty, fin Nifty को जिसकी Expiry है। बैंक निफ्टी से शुरू कर रहे हैं, पूरा दिन भर साइडवेज रहने के बाद में इसने 850 के लेवल्स को ब्रेक कर दिया। यहां पे ट्रेड कर रहा है, अभी MARKET क्लोज नहीं हुई है, बट ठीक है, हम इसमें अगर ये ट्रेंड को कंटिन्यू करते हैं तब भी हम बीटीएसटी नहीं करेंगे। MARKET SELL ON RISE पे है for next 4 days, but rise आएगा then we can plan sell ना। यहां से 850 को ब्रेक करेगा तब हम डाउन साइड के लिए प्लान करेंगे। सिंपल था लेवल, यहां से जिसने किया होगा किया होगा। Midcap में अगर राइज आएगा देन वी कैन प्लान. कल को अगर MARKET डाउन साइड में 47,626 के आसपास होगा, ओपन होती है, अपसाइड का ट्रेंड शुरू करती है, तो हम डाउन साइड के लिए सेल जोन ढूंढेंगे कि कहां सेल करना है, ये सेल जोन बनेगा। अगर गैप डाउन के बाद में रिवर्सल दिखाता है तो, अगर MARKET कल गैप अप ओपन होता है, हम सेल के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे। कहां मिल सकती है हमें? अप साइड में 48,160 के आसपास, वहां से रिजेक्शन के बाद वेट करेंगे हम सेल साइड का ट्रेड। अगर MARKET गैप डाउन ओपन होती है एक्सट्रीम, हम अपसाइड में राइज का वेट करेंगे, तब जाके ट्रेड प्लान करेंगे जो रेजिस्टेंस एरिया बनेंगे। बट न्यूज बेस्ड MARKET में हम बीटीएसटी नहीं करेंगे जो इंट्राडे बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि रात को अगर ये न्यूज आ गई बाई चांस नेगेटिव तो आपने सुन लिया, पॉजिटिव अगर कोई ये बोल देता है कि सब शॉर्टेड है, कोई लड़ाई नहीं होगी, सब में समझौता हो गया, तो MARKET अपसाइड को चली जाएगी, क्या होगा आपकी पुट का? अब इसका बढ़िया वाला एग्जाम्पल आपको मैं देता हूं। अपसाइड में आज क्या किया MARKET ने, मॉर्निंग में शेयर किया था लाइव सेशन में, जब हमें कंफर्म हो गया कि MARKET ओपन हो रही है 48,057 के पास में, जो इसका ओपनिंग प्राइस था। कहा था कि अपसाइड में 48,160 जो है ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। ये लेवल तो आपको मेरे ख्याल में इस पर्टिकुलर लेवल के बारे में डिस्कस करते हुए हमें कितना टाइम हो गया, मोर देन 5-6 डेज। ये जब तक इसके ऊपर है सपोर्ट का काम करेगा। अगर यहां से मूव शुरू कर रही है गैप डाउन के बाद में रेजिस्टेंस का काम करेगा। हुआ क्या, फर्स्ट कैंडल ने ट्राई करा और वहां से ट्रैप ट्रेड आपका एक्टिव होता है। फिर सारा दिन भर इसने कोई ट्रेड नहीं दिया। ट्रेड कब दिया? जब इसने इस हडल को ब्रेक किया। इस हडल को ब्रेक किया तब आपके लिए ट्रेड बनता है। बट आप यहां पे ट्रेड लोगे 880 के बाद में, जब ये नीचे की सपोर्ट को ब्रेक करेगा, सपोर्ट को ब्रेक करा तो आपको 100-150 पॉइंट दे दिए। इतना ही मिलता है यार MARKET में। जब भी ऐसी वॉर की सिचुएशन हो, न्यूज ड्रिवन MARKET हो, no need to do any BTST। हमें अच्छा मौका कब मिलेगा, हमें पता है सेल करना है। अपसाइड में 48,295 के आसपास रेजिस्टेंस है, इस एरिया के आसपास से फिर से फॉल हो सकती है, और डाउन साइड में सपोर्ट का काम करेगा ये जोन 47,400 के आसपास। जब भी MARKET इस एरिया के आसपास आएगी बाउंस बैक जरूर आएगा। 400 के आसपास आएगी तो हो सकता है 100-150 पॉइंट में यहां तक दे दे। क्यों देगा, क्यों बाउंस बैक आएगा, किस बेसिस पे मैं कह रहा हूं, तो जो प्रीवियस टाइम से फॉलो करते हैं उनको पता है ये एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन बना हुआ था जब MARKET इसको ब्रेक करके अपसाइड में गई थी। कंसोलिडेट किया है MARKET ने इस एरिया में at least four five trading session minimum है, तो एक बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है इस एरिया के आसपास से। बाउंस बैक का मतलब 100 150 200 पॉइंट का रिवर्सल मूव जो एक ट्रेडर को चाहिए होता है इंट्राडे वाले को। हम अज्यूम क्या कर सकते हैं कि अगर रीटेस्ट करके यहां पे आई और इस लेवल को ब्रेक करेगी तो और फॉल हो सकती है। हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि MARKET यहां पे आएगी, यहां से एक बाउंस बैक आ सकता है, स्ट्रॉन्ग जोन है। हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं अगर सडनली इस एरिया को ब्रेक करेगी तो एक ट्रैप ट्रेड एक्टिव होता है अपसाइड के लिए 100 150 200 पॉइंट का। ये Trading का तरीका होता है। और इस एरिया को ब्रेक करेगा तो डाउन साइड में 47,048 और उसके बाद में 46,740 ये लेवल आ सकता है। जैसे आपको पता है साइडवेज MARKET थी, आज हमारे लिए टीसीएस में ट्रेड बना बहुत अच्छा, 43 रुपीज़ पे बाई किया, 68 रुपीज़ पे सेल हो गया। एक Midcap में कैरी फॉरवर्ड किया था जो आपके साथ शेयर भी किया था मैंने, 15 रुपीज़ का प्रीमियम 40 रुपीज़ गया, उसमें से एग्जिट हो गए क्योंकि वो नेक्स्ट वीक Expiry का प्रीमियम था, अच्छा खासा है। हमारा 30 रुपीज़ टारगेट था इसमें, अगर हमें 40 दे रहा है तो हमने हंस के एक्सेप्ट किया और उसमें से एग्जिट हो गए। टीसीएस के ट्रेड में 65 रुपीज़ तक का टारगेट मिल गया, जबकि वो 100 प्लस गया था, पर हमें कोई पछतावा नहीं है उस चीज़ में क्योंकि टारगेट फिक्स है, बाइंग प्राइस फिक्स है, कितने रुपए कितने पैसे बाई करना है फिक्स है। It's called formulas. Website पे Deep learning है, यहाँ पे कोई बुकिश नॉलेज नहीं है, फॉर्मूलाज हैं एंट्री एग्जिट को लेके और फॉर्मूला कैसे काम करते हैं। वेबसाइट पे रिव्यू सेक्शन में जरूर दिख जाएगा, मस्ट विजिट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, व्हाट्सएप नंबर आपके पास में है। अब देख लेते हैं निफ्टी को। ये कुछ पैटर्न थे आपके साथ में शेयर कर रखे थे मॉर्निंग में जब लाइव था, 275 के आसपास आके ही इसने क्लोज दिया है। ठीक है, शेयर क्या किया था मॉर्निंग में कि 320 के ऊपर ओपन हुई है MARKET, एक डिप लगाएगी, कोशिश करेगी अपसाइड के लिए। MARKET ने ट्राई किया और अपसाइड में 424 का हाई लगाया, 435 जाती तब भी यहां से रिजेक्शन थी, बट ठीक है, हो सकता है आप इसको नहीं कैप्चर कर पाए हो क्योंकि हमारा रेजिस्टेंस एरिया ऊपर था, बट कल बाई बाई चांस मौका मिलता है तो ये पर्टिकुलर जोन फिर से आपके लिए सेल जोन ही बनेगा, 22,435। बट मेरे को इतना पता है कि जब इसने 320 को ब्रेक किया होगा, आपको छोटा मोटा जो शुरू से फॉलो करते हैं आपने इस जोन के लिए ट्राई जरूर किया होगा। अपसाइड के लिए मैंने जैसे कहा कि 435 तक आएगी MARKET, तो यहाँ पे फिर भी सेलिंग के लिए ही जाएगा, उस सेल का ही प्रेशर बनेगा। और इसके नीचे अगर MARKET ट्रेड शुरू करती है तो आपके लिए 22,240 और 220 ये लेवल आ सकता है। और अगर जहां से रिवर्स कर सकता है market, reverse in the sense कि जहां से पुल बैक मिल सकता है आपको छोटा मोटा, वो एरिया है आपका 22,186, जहां पे MARKET आएगी एक बाउंस बैक जरूर दिखाएगी। अगर कल बड़ा गैप डाउन हो जाता है, इसके नीचे MARKET ओपन हो जाती है, तो ये जो आपका डिमांड जोन है फिर ये सेल जोन में कन्वर्ट होगा। इसके नीचे MARKET के एक घंटा स्पेंड करने के बाद में आपके डाउन साइड में 21,900 तक के टारगेट ओपन हो जाते हैं। वो जाएगी MARKET, सुबह मॉर्निंग लाइव सेशन करेंगे उसमें डिस्कस कर लेंगे, उसके लिए अभी बोलने का फायदा नहीं है, कोई नहीं। गैप डाउन होती है हल्की फुल्की, 22,186 से रिवर्सल आ सकता है, मंथली सपोर्ट है, ये डिमांड जोन है। अगर इससे बड़ा गैप डाउन होता है ओपन 22,186 से नीचे, जब भी इस एरिया में रिवर्सल दिखाएगी तो यहां से रिजेक्शन ले सकती है। अब Midcap की Expiry हो गई है, इसको छोड़ रहे हैं। अगर ब्रेक करेगा 780 के लेवल को जो शेयर किया हुआ था तो इसमें 750 के आसपास की सपोर्ट है और 750 को ब्रेक करेगा तो 570 तक जा सकता है। अगर इसके बारे में डिटेल एनालिसिस चाहिए होगा आपको तो कमेंट कर देना, कल लाइव सेशन में कर लेंगे मॉर्निंग में 8:30 पे। अब देख लेते हैं हम फिन निफ्टी को जिसकी Expiry है कल। सो गाइस, अच्छा खासा गैप डाउन हुए हैं चारों इंडेक्स। क्या बना हुआ है? Sell on Rise का सिग्नल बढ़िया वाला, राइज आएगा, विल प्लान सेल। राइज हमें कितना चाहिए? अच्छा खासा राइज चाहिए सेल पोजीशन में जाने के लिए। इस एरिया के आसपास आएगा, सेल जोन है, बिल्कुल सेल के लिए जाएंगे। 460 अगर यहां तक MARKET नहीं भी गई, इफ बाई चांस नहीं भी जा पाई, तो आपके लिए 21,416 एक ऐसा लेवल है जहां पे MARKET आएगी, अपना रंग जरूर दिखाएगी। इस एरिया में आएगी तो रिजेक्शन मिल सकती है, तो आप उस हिसाब से प्लान करना। और डाउन साइड के लिए अगर कंटिन्यू करती है ट्रेंड तो ये जोन बहुत पहले भी शेयर किया था, 20,900 टू 830 के आसपास अगर MARKET आती है, यहां से बाउंस बैक मिल सकता है, यहां से रिवर्सल के चांसेस हैं जस्ट फॉर इंट्राडे। अगर इसके नीचे ब्रेक कर देगी तो डाउन साइड के और लेवल्स ओपन हो जाएंगे जिनकी जरूरत नहीं है अभी डिस्कस करने की। कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ लेना, कल के लाइव सेशन में डिस्कस कर लेंगे। Thank you so much for watching, bye bye, take care.